जाहिन दोस्तों सवाकत आप लोगा स्मार्ट लडगे के स्मार्ट चैनल के इस स्मार्ट सी वीडियो में और दोस्तों जिसका इंतजार था अब वो घड़ी खतम हो गई और फाइनल में आपके साथ है आज एक बहुत इंपॉर्टन इंफॉर्मेशन सेयर कर रहा हूँ मेरे पास इस फोन में अभी अभी CVC से जो PDF आया है जिसमें री एक्जाम के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन है आपके साथ इस वीडियो में सबसे पहले मैं शेयर करने जा रहा हूँ सबसे पहले आपको मैं इंफॉर्म कर दूँ कि किन-किन सब्जेक्स में री एक्जाम दिया जा सकता है Candidates eligible to appear in examination यही सबसे important बात थी जो हम जानना चाह रहे थे कह रहे हैं कि जो बच्चे जो अभी एक result आया है उसमें वो बच्चे जो अपने marks से satisfied नहीं है बट उनकी mark sheet में past लिखा वा आगया है वो बच्चे एक या एक से ज़्यादा subjects में re-exam के लिए apply कर सकते हैं उन्हें कोई fees submit नहीं करनी होगी exam form की क्योंकि वो अपने fees already submit कर चुके थे और exam तो हुआ नहीं था तो आपकी वो fees ही आभी आगे चलेगी दूसरी चीज यहाँ पर चीज जानने वाली यह है कि वो बच्चे जिनके exam के साथ compartment लग गया है जिनको fail के category में डाल दिया गया है compartment वाले जो बच्चे हैं वो अपने compartment में ही paper दे सकते हैं रूल आपके लिए भी सेम है कि जिस paper में आपके ज़्यादा marks होंगे यहनि compartment वाले में तो वो आपके mark sheet में चड़ जाएगा या फिर पहले वाला लेकिन मैं एक चीज और clear कर दो जो री-exam बच्चे दे रहे हैं यहनि इंप्रूफ करने के लिए रहे हैं जिनके mark sheet में पास लिखा हुआ है उन लोग की condition यह है कि उनका जो अब री-exam जो देंगे उसी के हिसाब से उनका final result बनेगा यह अभी आपका result में नहीं भीजा जा कहा है कि exam centers CVC टै करेगी लेकिन इनका है कि हम covid protocols को ध्यान में रखेंगे ज्यादा बच्चे एक center पे नहीं भीजेंगे तो आपका most of the condition में यही मामला है कि आपका home exam ही होगा लेकिन कुछ conditions में यह बदल भी सकता है क्योंकि number of students की limit रहेगी या ऐसा हो सकता है कि दो पालियों यह sample paper कि तुरू दिखाया था यानि जो last year CVC ने sample paper release कि paper का format exactly वही रहेगा यह बात हम सुरू से कहते हा रहे हैं कि paper format में कोई change नहीं होगा syllabus में कोई change नहीं होगा तो इस बात का आप लोग को ख्याल रखना है result CVC ने कहा है कि जतनी जल्दी हो सकेगा हम जारी करेंगे और इसका हम portal apply बनाएंग यानि एक link generate को होगा CVC की website पर जहां पर जाकर करके आप re-exam के लिए apply कर सकते हैं automatically allowed to appear in the examination के condition यह है कि candidates whose result could not be prepared on the basis of tabulation policy 2021 will be automatically allowed to appear in the examination आने कि pre जो बच्चे private वाले हैं वो भी इस exam में बैट सकते हैं वो exam दे सकते हैं तो कुछ important information यह है candidate who has appeared in 2021 examination whose result has been declared as passed per the tabulation policy but are not satisfied with their result they can appear in one or more subjects to improve their performance the marks obtained by the candidates in this examination will be treated as final as mentioned in the policy of tabulation बाकी ज्यादा information आपको चाहिए मैं इस PDF का link अपने description में डाल रहा हूँ वहाँ पर जाकर कि आप पूरा ध्यान से पढ़ सकते हैं चिंता मत कीजिए आपके जो भी marks जादा होंगे वही final marks में चड़ेंगे री exam की date sheet का आएगी यह सवाल मन में उट रहा होगा तो री exam की date sheet CBC ने काया जितनी जल्दी हो सकते हैं कि डेकलियर करेंगा लेकिन इस PDF में clearly mention है कि वो जो paper होंगे वो अभी भी साफ साफ लिखा है 16 अगस्त से 15 अगस्त के बीच ही होंगे और CBC इसकी date sheet जल्दी से जल्दी declare करेंगे तो दोस्तों जुट जाए तैयारी में paper की तैयरी कीजिए इससे अच्छा chance अब नहीं मिलेगा क्योंकि अब भी अच्छा नहीं किया तो फिर अब पस्ता हैं से कुछ नहीं होगा तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही और भी बहुत सारी इस information जैसे ही हम तक मिलेंगे आप से share करेंगे तो तब तक मिलते हैं किसी नहीं वीडियो में गर पे रहिए पढ़ते रहिए